नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Class 12 NCERT polity की किताब आज हम शुरू करेंगे, कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स। क्या है दोस्तों कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स या फिर contemporary era in world politics मतलब क्या होता है? आप सभी ने Cold War के बारे में सुना होगा। Cold War खत्म होने के बाद जो एरा शुरू हुआ इसे आप contemporary era in world politics बोल सकते हो। तो ये किताब जो है contemporary era in world politics के बारे में है। तो सबसे पहले हमें Cold War के बारे में समझना होगा। तो ये chapter basically Cold War era के बारे में है। बेसिकली Cold War के टाइम पर क्या-क्या हुआ था, क्या-क्या इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए थे, ठीक है। तो आप सबको पता है Cold War के टाइम पर दो सुपर पावर्स उभर के आए थे, United States of America and Soviet Union. तो कई सारे कंट्रीज इन दो सुपर पावर्स के साथ जुड़ गए थे, कोई यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ, कोई सोवियत यूनियन के साथ। तो और एक ग्रुप ऑफ कंट्रीज थे दोस्तों जो ये दोनों सुपर पावर्स के साथ जुड़े नहीं, वो अपना अलग सा एक मूवमेंट चलाया जिसे नॉन अलाइंड मूवमेंट या फिर नाम बोलते हैं, ठीक है। तो इन कंट्रीज ने क्या किया, एक नया इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर या फिर न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर जिसे एनआईईओ बोलते हैं, ये एस्टैब्लिश किया। बेसिकली वो कंट्रीज अपना economic development and political independence के ऊपर कॉन्सेंट्रेट किया। तो आज इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे एक तो Cold War एरा के बारे में, इसके बाद नॉन अलाइंड मूवमेंट के बारे में, इंडिया का रोल क्या रहा नॉन अलाइंड मूवमेंट में और कैसे इंडिया अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इस पॉलिसी को सक्सेसफुली इंप्लीमेंट किया। Cold War का सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट था Cuban Missile Crisis. सबसे पहले इस क्राइसिस के बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए, सेकंड वर्ल्ड वार के बाद यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और सोवियत यूनियन के बीच में रिलेशंस इतने अच्छे नहीं थे। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का ज्योग्राफिकल लोकेशन आपको मालूम होगा, इधर आप मैप देख सकते हो। Basically United States of America एक नॉर्थ अमेरिकन कंट्री है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का सदर्न साइड में कैरिबियन सी में एक आइलैंड कंट्री है क्यूबा। क्यूबा सोवियत यूनियन का एक अले था। नाउ अप्रैल 1961 में leaders of Union of Soviet Socialist Republics, that is USSR नहीं तो सोवियत यूनियन, वो इस बात पर परेशान थे कि यूएसए क्यूबा को अटैक करेंगे। क्यूबा एक कम्युनिस्ट रूल्ड कंट्री है, तभी था अभी भी है, ये बात आपको मालूम होगा। तो उस टाइम पर क्यूबन प्रेसिडेंट थे फिडेल कास्ट्रो। तो सोवियत यूनियन को सपोर्ट करने की वजह से यूएसए क्यूबा के ऊपर अटैक कर सकता है, इस बारे में यूएसएसआर के लीडर्स परेशान थे। अब देखिए, बस सोवियत यूनियन का आले होने की वजह से यूएसए क्यूबा के ऊपर अटैक करने के लिए सोचा था, ऐसा नहीं था। इसका और कुछ रीजंस था। वो ये था, जैसे मैंने आपको बताया क्यूबा सोवियत यूनियन का एक स्ट्रॉन्ग अले था और क्यूबा को सोवियत यूनियन से काफी मदद मिलता था, डिप्लोमेटिक मदद भी मिलता था, फिनेंशियल एड भी मिलता था। बेसिकली क्यूबा सोवियत यूनियन के ऊपर डिपेंडेंट था। और उस टाइम पर सोवियत यूनियन का लीडर थे निकिता क्रुश्चेव। उन्होंने क्या डिसाइड किया, क्यूबा को as a Russian base convert करने के लिए।
तो इस, इसके चलते सोवियत यूनियन ने क्या किया, क्यूबा में न्यूक्लियर मिसाइल्स प्लेस किया। कब? 1962 में। आप देखिए दोस्तों, वैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और सोवियत यूनियन के बीच में काफ़ी डिस्टेंस है, तो दोनों को एक दूसरे की तरफ से इमीडिएट थ्रेट तो नहीं था, पर जैसे सोवियत यूनियन क्यूबा में आकर न्यूक्लियर मिसाइल्स प्लेस किया तो ऑब्वियस ही बात है यूएसए के लिए वो इमीडिएट थ्रेट है। तो यूएसए ने क्या किया, सदर्न यूएसए में बेसिकली गल्फ ऑफ मेक्सिको के आसपास कई सारे डिफेंस इंस्टॉलेशंस सेटअप किए, मेजर वेपन्स डिप्लॉय किए, क्योंकि देखिए सोवियत यूनियन की तरफ से कभी भी अटैक हो सकता है, क्यूबा में ऑलरेडी न्यूक्लियर मिसाइल्स डिप्लॉयड था। वैसे देखा जाएगा तो यूएसए ऑलरेडी अपना सदर्न साइड में वेपन्स डिप्लॉय करके रखे हुए थे, कई सारे डिफेंस इंस्टॉलेशंस भी थे, पर जैसे ये Cuban Missile Threat भी आया तो यूएसए ने क्या किया, अपना जो सिक्योरिटी है, डिफेंस इंस्टॉलेशन है, उसे डबल किया और ज्यादा वेपन्स उधर डिप्लॉय किया। तो अब सोवियत यूनियन को यह डर लगने लगा कि यूएसए कभी भी क्यूबा को अटैक कर सकता है और क्यूबन प्रेसिडेंट फिडेल कास्ट्रो को ओवरथ्रो कर सकता है। अब देखिए, जैसे सोवियत यूनियन क्यूबा में न्यूक्लियर मिसाइल्स डिप्लॉय किए, उसके ठीक तीन हफ्ते के बाद यूएसए को यह बात पता चला था। तब यूएसए के प्रेसिडेंट थे जॉन एफ केनेडी। चाहे तो यूएसए क्यूबा के ऊपर एक न्यूक्लियर अटैक कर सकता था, पर देखिए न्यूक्लियर अटैक करने से क्या होगा, क्यूबा से रिटेलिएशन भी होगा, तो एक न्यूक्लियर वार होगा। अब देखिए न्यूक्लियर वार होने से आप सबको पता है दोनों तरफ नुकसान ही होगा। तो जॉन एफ केनेडी ने एक न्यूक्लियर वार अवॉइड करने के लिए सोवियत यूनियन को बोला, आपने जितने मिसाइल्स एंड न्यूक्लियर वेपन्स क्यूबा में डिप्लॉय कर रखा है उसे वापस लेके जाओ। ऊपर से जॉन एफ केनेडी ने अमेरिकन वारशिप्स को यह ऑर्डर किया कि अगर कोई भी सोवियत यूनियन के वारशिप्स क्यूबा की तरफ आ रहा है उन्हें रोकने के लिए और उन्हें सीरियस वार्निंग देने के लिए। तो बेसिकली ऐसा लग रहा था कि एक बहुत बड़ा क्लैश होने वाला है क्यूबा और यूएसए के बीच में, बेसिकली यूएसए और सोवियत यूनियन के बीच में। इसे Cuban Missile Crisis बोलते हैं दोस्तों। उस टाइम पर पूरी दुनिया को यह लगा कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और सोवियत यूनियन के बीच में एक न्यूक्लियर वार होने वाला है, पर फॉर्चुनेटली दोनों कंट्रीज ने यह डिसाइड किया कि वार नहीं लड़ेंगे और सोवियत यूनियन के शिप्स कॉम्प्रोमाइज करके वापस चले गए। तो कुल मिला के ये Cuban Missile Crisis को आप Cold War बोल सकते हो, पर इसका मतलब ये नहीं है Cold War में बस Cuban Missile Crisis ही था। Cold War referred to the competition, tensions and a series of confrontations between the United States and Soviet Union, backed by their respective allies. मैंने आपको पहले ही बोला था दोनों कंट्रीज को सपोर्ट करने के लिए दूसरे कंट्रीज भी आए थे, बेसिकली अलाइज बन गए थे। जैसे कि सेकंड वर्ल्ड वार के टाइम पर ग्रुप ऑफ कंट्रीज का अलायंस बना था ना, तो वैसे दोनों सुपर पावर्स को सपोर्ट करने के लिए कई सारे कंट्रीज आए थे। तो ये सारे कंट्रीज के बीच में उस वक्त कई सारे कॉन्फ्रंटेशंस हुआ, टेंशन्स हुआ। फॉर्चुनेटली कोई वार तो नहीं हुआ, पर छोटे-मोटे कॉन्फ्रंटेशंस वगैरह चल रहा था। तो ये सबको कुल मिला के आप बोल सकते हो Cold War. Now Cold War was not simply a matter of power rivalries of military alliances and of the balance of power. देखिए, जैसे मैंने आपको बोला Cold War के टाइम पर एक तो Cuban Missile Crisis हुआ और सुपर पावर्स को सपोर्ट करने के लिए जितने अलग कंट्रीज आए थे उनके बीच में छोटे मोटे कॉन्फ्रंटेशंस हुआ, वार हुआ, टेंशन हुआ, ये सब तो ठीक है, पर Cold War मतलब बस यही नहीं था, इसके अलावा आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट भी था। बेसिकली वेस्टर्न आइडियोलॉजी और ईस्टर्न आइडियोलॉजी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था। वेस्टर्न आइडियोलॉजी मतलब जिसे United States of America lead कर रहा था, ईस्टर्न आइडियोलॉजी मतलब जिसे सोवियत यूनियन लीड कर रहा था। अब वेस्टर्न आइडियोलॉजी क्या है? लिबरल डेमोक्रेसी एंड कैपिटलिज्म। और ईस्टर्न आइडियोलॉजी क्या है? Ideology of socialism and communism. वैसे कैपिटलिज्म, कम्युनिज्म, सोशलिज्म ये सारे पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज के बारे में डिटेल्ड डिस्कशंस अवेलेबल है चैनल में। आप क्लास 11 की हिस्ट्री की किताब देखिए, हर्षित सर ने इन डिटेल कवर कर रखा है। ब्रीफली मैं आपको बता देता हूं ये दो आइडियोलॉजी के बीच में क्या डिफरेंस है। देखिए, कैपिटलिज्म मतलब क्या होता है? एक स्टेट का जो ट्रेड एंड इंडस्ट्री है उसे प्राइवेट ओनर्स कंट्रोल करेंगे, स्टेट नहीं, और प्राइवेट ओनर्स प्रॉफिट बनाएंगे। और सोशलिज्म एंड कम्युनिज्म में क्या होता है? स्टेट का जो ट्रेड एंड इंडस्ट्री है वो स्टेट कंट्रोल करेंगे, गवर्नमेंट कंट्रोल करेंगे, ठीक है। अब आप पूछोगे सोशलिज्म एंड कम्युनिज्म के बीच में क्या डिफरेंस है? सिंपल भाषा में दोस्तों, कम्युनिज्म में क्या होता है, जितने ट्रेड, इंडस्ट्री, रिसोर्सेस ये सबको स्टेट कंट्रोल करेंगे। और सोशलिज्म में क्या होगा, सारे जो रिसोर्सेस है वो सिटीजन्स के बीच में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो बेसिकली वेस्टर्न अलायंस और ईस्टर्न अलायंस के बीच में एक आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट भी था। तो ये सब कुल मिला के आप बोल सकते हो Cold War. Now what is the Cold War? देखिए, कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स में सेकेंड वर्ल्ड वार का end one of the important event था। वैसे सेकेंड वर्ल्ड वार के बारे में आप सबको पता होगा, 1945 में Allied forces led by US, Soviet Union, Britain and France, Axis powers led by Germany, Italy and Japan को हराया था। 1939 से 1945 तक हुआ था second world war. The war had involved almost all the major powers of the world and spread out to regions outside Europe also. देखिए, सेकेंड वर्ल्ड वार पूरे दुनिया में फैल गए थे, केवल यूरोप में नहीं, यूरोप के बाहर South East Asia, China, Burma, parts of India north east region, ये सब सेकेंड वर्ल्ड वार में इन्वॉल्व थे। The war devastated the world in terms of loss of human lives and civilian property. देखिए, सेकेंड वर्ल्ड वार की वजह से काफ़ी सारे प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय हुआ, काफ़ी ह्यूमन लाइफ्स लॉस हुआ। वैसे फर्स्ट वर्ल्ड वार की वजह से ऑलरेडी दुनिया को एक शौक लगा था, अब जब ये सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ तो और ज़्यादा हो। तो जैसे सेकेंड वर्ल्ड वार खत्म हुआ तो Cold War की शुरुआत हुई। वैसे सेकेंड वर्ल्ड वार का एंड तब हुआ था जब United States of America Japanese cities of Hiroshima and Nagasaki में अगस्त 1945 को दो एटॉमिक बॉम्ब्स गिराए थे, जिसकी वजह से जापान सरेंडर हुआ था।
वैसे यूएस को काफी क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ा एटम बॉम्ब्स गिराने की वजह से। क्रिटिक्स का कहना यह था कि यूएस को एटम बॉम्ब्स गिराने की कोई जरूरत नहीं था, क्योंकि जापान सरेंडर करने के लिए ऑलरेडी तैयार थे। और यूएस का और कुछ प्लान था एटम बॉम्ब गिराने से, वो ये था कि सोवियत यूनियन को ज़्यादा पॉलिटिकल गेन्स हो रहा था एशिया के अंदर सेकेंड वर्ल्ड वार की वजह से, वो यूएस रोकना चाहता था। और यूएस ये साबित करना चाह रहा था कि वही सुप्रीम पावर है दुनिया में। इस वजह से यूएस ने एटम बॉम्ब्स गिराए करके भी क्रिटिक्स बोलते थे। और यूएस सपोर्टर्स का कहना यह था कि एटम बॉम्ब्स गिराना नेसेसरी था, क्योंकि अगर एटम बॉम्ब्स नहीं गिराते तो सेकेंड वर्ल्ड वार खत्म नहीं होता और American soldiers and allied soldiers का जान चले जाते। Whatever the motives, the consequence of the end of the Second World War was the rise of two new powers on the global stage. देखिए, जो भी हुआ सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद एंटायर डिवास्टेशन हुआ, काफी नुकसान हुए काफी सारे कंट्रीज में, ये बात आपको पता है। इसके साथ साथ दो नए पावर्स इमर्ज हुआ दोस्तों, United States of America and Soviet Union. क्योंकि तब तक जो मेजर पावर्स थे दुनिया में लाइक जर्मनी, जापान एक्सेट्रा, ये तो सेकेंड वर्ल्ड वार से खत्म हुए थे। तो इस वजह से United States of America and Soviet Union became the greatest powers in the world with the ability to influence events anywhere on the earth. इतने ग्रेटेस्ट पावर्स बन गए दोनों कंट्रीज की दुनिया भर में कहीं भी एक इन्फ्लुएंस था उनका। नाउ जब दो सुपर पावर्स बनते दोस्तों, इनके बीच में राइवलरी होना नॉर्मल है। तो यूएस और यूएसएसआर के बीच में प्रॉब्लम्स तो चल रहा था, पर इसलिए कि इन्हें पता था एटम बॉम्ब्स गिराने से कितना डिवास्टेशन हो सकता है, इसलिए वही गलती फिर से रिपीट करने का कोई प्लान्स नहीं लग रहा था। इसलिए Cold War के टाइम पर कोई भी कंट्री आपस में न्यूक्लियर वेपन्स यूज नहीं की। वैसे दोस्तों आपको पता ही है, जब दो न्यूक्लियर पावर्स के बीच में कॉन्फ्रंटेशन होता है तो वो एक फुल फ्लेज्ड वार में कन्वर्ट होने का चांसेस कम है, क्योंकि अगर एक फुल फ्लेज्ड वार में कन्वर्ट होगा तो ऑब्वियस सी बात है किसी ना किसी कंट्री न्यूक्लियर वेपन यूज करेंगे। न्यूक्लियर वेपन यूज करेंगे तो दोनों कंट्रीज को नुकसान होगा, उसमें कोई डाउट नहीं, क्योंकि अगर एक कंट्री यूज करेंगे तो रिटेलिएशन में दूसरे कंट्री यूज करेंगे। तो at the end of the day आप ये नहीं बोल सकते एक पर्टिकुलर कंट्री वार जीत गया, क्योंकि दोनों को नुकसान होगा। ऊपर से कोई भी कंट्री न्यूक्लियर वेपन का यूसेज कभी भी जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको पता है न्यूक्लियर वेपन्स का जो नेगेटिव इफेक्ट्स है वो जनरेशन्स तक रहते हैं। जैसे कि हिरोशिमा नागासाकी में अभी भी उसका आफ्टर इफेक्ट्स आपको देखने को मिलेगा। नाउ जैसे मैंने आपको पहले बताया, एक न्यूक्लियर वार में कोई भी एक कंट्री को आप विनर डिक्लेयर नहीं कर सकते, क्योंकि अगर एक कंट्री दूसरे कंट्री के ऊपर न्यूक्लियर वेपन यूज करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है वो कंट्री वापस रिटेलिएशन में न्यूक्लियर वेपन यूज करेंगे। अब ऐसा भी नहीं है कि एक कंट्री दूसरे कंट्री का जितने न्यूक्लियर वेपन है उसे खत्म करेंगे, ऐसा भी नहीं हो सकता ना, क्योंकि जितना भी आप खत्म करोगे कोई ना कोई न्यूक्लियर वेपन कहीं ना कहीं वो रखा होगा, वो 100% वापस रिटेलिएशन करेंगे। तो उस वजह से दोनों कंट्री को नुकसान होगा, बेसिकली वास्ट डिवास्टेशन होगा। इससे एक फायदा भी है दोस्तों, इसी डर से कोई भी कंट्री दूसरे कंट्री के ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स यूज नहीं करते हैं। इसे बोलते हैं लॉजिक ऑफ डिटरेंस। मतलब जो डर है ना कि अगर हम यूज करेंगे तो वो भी यूज करेंगे, दोनों को नुकसान होगा, इसी डर को आप लॉजिक ऑफ डिटरेंस बोल सकते हो। तो इसी डिटरेंस की वजह से Cold War कभी भी हॉट वार नहीं बना। पर आपको एक बात समझना है, डिटरेंस वार को तो प्रिवेंट किया, पर दोनों पावर्स के बीच में जो राइवलरी है उसे तो नहीं प्रिवेंट कर पाया। अब दोस्तों देखिए, बात यह है, दोनों सुपर पावर्स थे, दोनों के पास मासिव स्टॉक ऑफ वेपन्स थे, मासिव मैन पावर भी थे, सपोर्ट भी थे। अब ये बात दोनों को पता था कि अगर वार होगा, भले न्यूक्लियर वेपन यूज नहीं भी किया, तभी दोनों तरफ में नुकसान तो होगा, वास्ट डिस्ट्रक्शन होगा। तो इस वजह से दोनों ने क्या सोचा कि एक फुल फ्लेज्ड वार नहीं लड़ेंगे। ऊपर से देखिए first world war and second world war का एक्सपीरियंस इनके सामने था, तो दोनों ने रैशनल एंड रिस्पॉन्सिबल तरीके से सोचा और चीजों को समझा। Responsibility therefore meant being restrained and avoiding the risk of another world war. देखिए अगर ये दोनों सुपर पावर्स के बीच में वार होता तो ऑब्वियस सी बात है वो थर्ड वर्ल्ड वार बन जाता। In this sense the cold war managed to ensure human survival. तो देखिए Cold War का एक अच्छी बात यह है दोस्तों, Cold War ह्यूमन सर्वाइवल को इंश्योर किया, ज्यादा कोई डिस्ट्रक्शन नहीं हुआ, ज्यादा लॉस ऑफ लाइफ्स भी नहीं हुआ। Now the emergence of two power blocks. देखिए दोनों सुपर पावर्स अपना इन्फ्लुएंस एक्सपांड करने का चक्कर में था in different parts of the world. In fact world two alliance systems में डिवाइड हुए थे। मतलब एक वेस्टर्न अलायंस जो यूएसए लीड कर रहा था, एक ईस्टर्न अलायंस जो सोवियत यूनियन लीड कर रहा था। अब मेजोरिटी ऑफ द कंट्रीज के पास कोई ऑप्शन भी नहीं था, उन्हें कोई ना कोई एक अलायंस ज्वाइन करना ही था। अगर नहीं करेंगे तो जबरदस्ती दूसरे वाला अलायंस उन्हें ज्वाइन करवाते थे। ऊपर से जो छोटे कंट्रीज है उनको फायदा भी था अलायंस ज्वाइन करने से, because they got the promise of protection, weapons and economic aid against their local rivals, mostly regional neighbors with whom they had rivalries. देखिए ऐसे कई सारे नेबर कंट्रीज थे जिनका आपस में प्रॉब्लम था। अब देखिए जब ये कोई एक सुपर पावर के साथ अलायंस में ज्वाइन करेंगे तो उन्हें उनके राइवल के ऊपर एक डोमिनेंस मिल जाएगा ना, थोड़ा एडवांटेज मिल जाएगा। तो इस वजह से भी काफी सारे कंट्रीज अलायंस ज्वाइन किए थे, ऊपर से उन्हें पैसे भी मिलता था अलायंस से, ठीक है। तो ये जो डिवीजन हुआ था बिटवीन द कंट्रीज, मतलब कुछ कंट्रीज वेस्टर्न अलायंस ज्वाइन किए, कुछ कंट्रीज ईस्टर्न अलायंस। ये डिवीजन सबसे पहला हुआ था यूरोपियन कॉन्टिनेंट के अंदर। अगर आप ये मैप देखोगे आपको पता चलेगा यूरोप में वेस्टर्न साइड में जितने कंट्रीज थे वो सब यूएसए के साथ जुड़ गया, और ईस्टर्न साइड में जितने कंट्रीज थे वो सोवियत यूनियन के साथ जुड़ गया।
And the Western Alliance was formalised into an organisation called the North Atlantic Treaty Organisation. तो यूएसए के साथ जितने कंट्रीज जुड़ गए थे, अलायंस ज्वाइन किए थे, उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म किया North Atlantic Treaty Organisation, which came into existence in April 1949। ठीक है, it was an association of 12 states which declared that armed attack on any one of them in Europe or North America would be regarded as an attack to all of them. देखिए, जब नाटो फॉर्म हुआ था उसमें 12 मेंबर्स थे, अभी के हिसाब से करीब 30 मेंबर्स थे, बाद में एक्सपांड हुआ था। नाटो का आर्टिकल 6 ये कहता है दोस्तों, अगर कोई भी मेंबर कंट्री के ऊपर कोई भी कंट्री अटैक करते हैं तो ऐसा माना जाएगा पूरे कंट्रीज के ऊपर अटैक है और वो कलेक्टिवली डिफेंड करेंगे या फिर कलेक्टिवली उस कंट्री को अटैक करेंगे। Each of the states would be obliged to help the other, मतलब सारे मेंबर कंट्रीज को आपस में हेल्प करना है। At the same time Eastern Alliance भी एक पैक्ट क्रिएट किया which was known as Warsaw Pact, and Warsaw Pact was led by the Soviet Union. देखिए 1949 में वेस्टर्न अलायंस ने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया, एक पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन नाटो, तो उसको काउंटर करने के लिए 1955 में ईस्टर्न अलायंस एक पैक्ट क्रिएट किया that is known as Warsaw Pact, and its principal function was to counter NATO forces in Europe. तो यूरोप में नाटो फोर्सेस को काउंटर करना था वार्सो पैक्ट का मेन फंक्शन। नाउ उस टाइम पर सुपर पावर्स के रिक्वायरमेंट के हिसाब से इंटरनेशनल अलायंसेस बनता गया। जैसे मैंने आपको पहले बोला था, मेन एरिया ऑफ कॉन्फ्लिक्ट तो यूरोपियन कॉन्टिनेंट था। कुछ केसेस में सुपर पावर्स ने क्या किया, अपना मिलिट्री पावर यूज करके कुछ कंट्रीज को जबरदस्ती अलायंसेस में ज्वाइन भी करवाया था। For example Soviet Union Eastern Europe को इसी तरह डोमिनेट करके रखा हुआ था, क्योंकि देखिए सोवियत यूनियन के पास बहुत बड़े आर्मी थे, तो वही पावरफुल आर्मी का इस्तेमाल करके वो पूरे ईस्टर्न यूरोप को अपने कंट्रोल में लाया था। अगर एशियन कॉन्टिनेंट की बात करें तो यूएसए ने एक इनिशिएटिव लिया, वो east west and south east Asia में एक अलायंस सिस्टम क्रिएट किया called the South East Asian Treaty Organisation, जिसको सियाटो बोलते थे, and the Central Treaty Organisation, जिसको सेंटो बोलते थे। तो सोवियत यूनियन रिस्पॉन्ड किया, Soviet Union and communist China मिलकर क्लोज रिलेशंस बनाया रीजनल कंट्रीज के साथ, like North Vietnam, North Korea, Iran. तो कुल मिला के कहने का मतलब यह है दोस्तों, धीरे धीरे ये जो डिवीजन सिस्टम है ये एशिया में पहुंच गया और यूएस सबसे पहले आके South East Asian Treaty Organisation and Central Treaty Organisation establish किया। Soviet Union and communist China मिलकर क्लोज रिलेशंस बनाया North Vietnam, North Korea, Iraq जैसे कंट्रीज। तो बेसिकली Cold War पूरी दुनिया को दो अलायंसेस में बांट रहे थे। तो इन सर्कमस्टेंसेस में many of the newly independent countries after gaining their independence from colonial powers such as Britain and France were worried. देखिए दोस्तों, Cold War का टाइम मतलब ऐसा एक टाइम था जब कई सारे कंट्रीज को कॉलोनियल पावर से इंडिपेंडेंस मिले थे। फॉर एग्जाम्पल इंडिया हो गया, श्रीलंका हो गया, पाकिस्तान हो गया, ठीक है। तो इनको ये डर था कि फॉर्मल इंडिपेंडेंस मिलने के बाद भी ये किसी न किसी अलायंस का गुलाम रहेंगे। तो इन कंट्रीज ने क्या किया, एक नया मूवमेंट शुरू किया, that was known as non aligned movement या फिर NAM, which gave the newly independent countries a way of staying out of the alliances. तो ये दोनों अलायंसेस से दूर रहने के लिए इन्होंने नॉन अलाइंड मूवमेंट शुरू किया। एट द सेम टाइम ये दोनों अलायंसेस के अंदर भी कई सारे क्रैक्स एंड स्प्लिट्स हो रहा था। बेसिकली आपस में ये लोग फाइट कर रहे थे। फॉर एग्जाम्पल कम्युनिस्ट चाइना और यूएसएसआर के बीच में क्वारल हुआ था लेट 1950s में एंड इन 1969 आल्सो। बेसिकली इन दोनों के बीच में कुछ टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स वगैरह चल रहा था। ये दो कंट्रीज के बीच में नहीं, काफी सारे कंट्रीज के बीच में छोटे-मोटे डिस्प्यूट्स तो चल ही रहे थे बेसिकली अलायंस के अंदर ही। Now you may ask why the super powers needed any allies at time. देखिए दोनों तो सुपर पावर्स थे, दोनों के पास most advanced weapons of that time थे, रेगुलर आर्मीज थे, तो इन्होंने दुनिया भर में जाके इस तरह अलायंस क्यों बनाया? वैसे उस टाइम पर अगर Asian continent and African continent में जितने कंट्रीज थे वो मिलकर एक अलायंस बना भी लेता ना, तभी ये दो सुपर पावर्स के कंपैरिजन में नहीं आता। फिर भी इन्होंने इस तरह अलायंस क्यों बनाया? मेजर रीजंस ये है दोस्तों। Number one, vital resources such as oil and minerals. देखिए इनको चाहिए था रिसोर्सेस। अब आपको पता है एशिया और अफ्रीका में ऑयल की अवेलेबिलिटी है, स्ट्रैटेजिक मिनरल्स की अवेलेबिलिटी है, तो ये उन्हें चाहिए था। दूसरा, territory from where the super powers could launch their weapons and troops. अब बात यह है दोस्तों, यूएसए एंड रशिया दोनों के बीच में काफी डिस्टेंस है, पूरा अटलांटिक ओशन पड़ा हुआ है। तो अगर एक दूसरे को अटैक करना है तो एकदम पास से अटैक करना चाहेंगे ना, तो अगर इनके कोई अलग कंट्री होंगे उनके आसपास में, जैसे कि सोवियत यूनियन क्यूबा को अपना अलग बना के रखा था यूएसए में अटैक करने के लिए, तो ये एक पॉसिबल रीजन था। दूसरा, तीसरा, locations from where they could spy on each other. अगर स्पाई भी करना है तो आसपास से ही स्पाई करना होगा ना। आप यूएसए में बैठ के रशिया के ऊपर, सॉरी सोवियत यूनियन के ऊपर कैसे स्पाई करेंगे, तो ये भी एक रीजन था। And fourth, economic support in that many small allies together could help pay for military expenses. देखिए छोटे-छोटे जो अलाइज होंगे उन्हें प्रोटेक्शन देने की, देने के बदले में उनसे पैसे भी लेते थे। तो सारे छोटे-छोटे कंट्रीज मिलकर जब अमाउंट पे करता था वो एक बहुत बड़ा अमाउंट होता था। तो इन फोर रीजंस की वजह से इन्हें अलाइज बनाना जरूरी था। They were also important for ideological reasons also. The loyalty of allies suggested that the superpowers were winning the war of ideas as well, that liberal democracy and capitalism were better than socialism and communism or vice versa. मतलब जिन कंट्रीज के साथ इनका पॉलिटिकल आइडियोलॉजी मैच होता था, जैसे कि यूएसए में कैपिटलिज्म एंड लिबरल डेमोक्रेसी था, सोवियत यूनियन में कम्युनिज्म एंड सोशलिज्म था, तो जिन कंट्रीज में वही पॉलिटिकल आइडियोलॉजी फॉलो होते थे उनको साथ में रखना भी जरूरी था, और वो कंट्रीज हमेशा एक सुपर पावर के साथ लॉयल रहेंगे।
देखिए, the loyalty of allies suggested that the super powers were winning the war of ideas as well. तो ये जो आइडियोलॉजी की वजह से भी सुपर पावर्स एक एक कंट्री को अपने साथ में रखा, क्योंकि वो सेम पॉलिटिकल आइडियोलॉजी फॉलो कर रहा है। इनको साथ में रखने से और फायदा होगा। अगर आप वेस्टर्न एंड ईस्टर्न अलायंस के कंट्रीज को देखोगे तो आपको पता चलेगा वो लगभग सिमिलर पॉलिटिकल आइडियोलॉजी फॉलो करते थे। तो दोस्तों दैट्स इट, अभी के लिए इस वीडियो को मैं फिनिश कर रहा हूं। अगले वीडियो में हम arenas of the cold war से शुरू करेंगे। Till then bye bye, have a nice day.